मैं आपको एक किस्सा बदाता हूं actually, actually क्या हुआ, मैं उसने पे 10th standard में था, तो 10th standard में जब था, तब TV था अमारे घर में, उसमें remote नहीं था, ठीक है, और सिर्फ दूर दर्शन आता था, और सब को पता है कि दूर दर्शन बहुत ही पवित्र चैनल है, ठीक है, बहुत अच् करता हूं, so, और क्योंकि मैं बहुत सिदातवादी हैं वो, और मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, तो there is a difference between my father and me, ठीक है, तो हम लोगे sex vex पे इतनी बात, मतलब sex मैं बोल दू मुह से, वो भी बहुत बड़ी बात है, और मैं 10th standard में था, मुझे इतना कुछ पता भी नहीं था, मैं frankly speaking, तो हुआ कुछ ही हूं कि उस ताइम पे कुछ elections हुए थे, result आये थे, और भासनबाजी चल रही थी, politicians की, तो मेरे father TV देख रहे थे, politicians की भासनबाजी चल रही थी, और अचानक से क्या होता है, वहाँ पे एक निरोद का, पता नहीं मैं इस शब्द कैस एक निरोद का, मैं छोटा से बच्जा था, और रिमोट था ही न, मैं उसे बंद कैसे करता, हाला कि मैं सबसे आगे बैठा हुआ था, और मेरे father पीछे बैठे हुए थे, तो आचानक से क्या हुआ, एड आया, वो चल रहा था, politics का, speech चल रहा था, आचानक से जब निरोद का एड आया, तो मेरे father के हाथ मेना नीम्मू था, तो उन्होंने क्या किया मेरे सिर के जोव और ते मारा था, और मैंने का, मैंने पीछे मुड़ के देखा ही, क्या हुआ, मेरे father कहते है, तुझे शरम नहीं आती, तुने बंद क्यों नहीं किया उसको, या अबास दिमी क्यों मैंने का मेरी खागलती है, मतलब मुझे क्या पता था कि एड आने वाली है, मतलब इतना जादा टैबू, are you trying to understand कि आज मैं अगर भोल भी पार हो, तो मुझे भी hesitation फील हो रही, मतलब तो यही समझ में आता कि इंडिया में 138 करोड की जनसंख्या होई तो होई कैसे, जिस बा काम करके 138 करोड की जनसंख्या कैसी होई, मुझे कोई आइडिया नहीं है